हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सभी। तो बच्चों हम exercise 6.1 का क्वेश्चन नंबर 2 करने वाले हैं। तो हमारे पास ये है कि उसने पूछा है कि बताओ कौन-कौन से ऐसे नंबर्स हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं हैं, अगर नहीं है तो क्यों। तो बेटा हमने हमारे पास अभी तक हमने दो मेथड किए थे। उन दो मेथड में हमने क्या सीखा था, अगर कोई भी नंबर है जिसके एंड में क्या हो, 2 हो, 3 हो, 7 हो और 8 हो, तो वो नंबर्स हमारे पास कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनते। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 2 हो, 3 हो, 7 हो, 8 हो, तो ये नंबर्स कभी भी हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनते। और हमने ये भी सीखा था कि ज़ीरोस के केस में जिनके एंड में एक ज़ीरो हो, जिनके एंड में दो ज़ीरो हों, सॉरी तीन ज़ीरोज़ हों, जिनके एंड में पाँच ज़ीरो हों, मतलब कि जिनके एंड में ऑड नंबर ऑफ ज़ीरोज़ हैं, तो वो नंबर्स भी हमारे पास कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनते। तो इन दो रिजल्ट्स को आपको याद रखना है बेटा। तो इसकी हेल्प से देखो हम क्वेश्चंस को कैसे ईजिली कर सकते हैं। तो उन्होंने पूछा है कि कौन से नंबर नहीं है तो क्यों। अब देखो हमको जब भी परफेक्ट स्क्वायर चेक करना है तो हमको चेक करना है। तो अब की बार इनका जो यूनिट डिजिट है हमारे पास बेटा वो 7 है, तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, क्योंकि ये देखिए 2 3 7 8 वाले तो कभी भी नहीं हो सकते। इसमें 3 पड़ा है तो ये भी नहीं हो सकता, इसमें 8 पड़ा है ये भी नहीं हो सकता, इसमें 2 है तो ये भी हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता। अब बात आती है ज़ीरोज़ की। तो ज़ीरोज़ के केस में बेटा हमको क्या है, देखो इसमें कितनी ज़ीरोज़ पड़ी हैं, 3 ज़ीरोज़ हैं, that is odd number of zeros हैं, तो ये भी परफेक्ट स्क्वायर हमारा नहीं बनेगा। अब इसके लास्ट डिजिट 2 पड़ा है तो ये भी नहीं होगा। अब इस केस में देखो बेटा कितनी ज़ीरोज़ पड़ी हैं, 3 ज़ीरोज़ पड़ी हैं, तो हमें पता है कि ये 3 ज़ीरो वाला नंबर है वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनेगा। अब इसके डिजिट में हमारे पास कितनी पड़ी हैं, 0 पड़ी है, एक ज़ीरो पड़ी है, तो ये भी हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर है वो नहीं बनेगा। तो आपको बस इतना सा याद रखना है कि जिनके पीछे 2 3 7 8 हैं और ऑड नंबर ऑफ ज़ीरोज़ हैं, तो अगर ये आपको याद है तो आप इजीली बता सकते हो कि ये नंबर्स हैं वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनने वाले। और इनके अलावा कुछ बच्चों को डाउट होगा कि सर इनके अलावा कुछ आ जाए, जिनके अलावा हमारे पास 1 आ जाए, 3 आ जाए, या सॉरी 1 आ जाए हमारे पास, 4 आ जाए, 5 आ जाए, 6 आ जाए, 9 आ जाए, अगर ये वाले नंबर हमारे पास आ जाते हैं यूनिट डिजिट पे तो सर तब की हम क्या करेंगे। तो बेटा ये मेथड अभी मैं आपको सिखाने वाला हूँ, हमारे अपकमिंग लेक्चर्स में मैं आपको बताऊंगा कि अगर ये वाले आ जाते हैं तो कैसे आपको चेक करना है कि वो एक परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है।